जय बोलो देवादिदेव एक हजार आठ श्री भगवान महावीर स्वामी की।
जय जय जय।
अहिंसा परमो धर्म की।
जय जय जय।
परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज की।
जय जय जय। परम महामना Praman Sagar ji महाराज की जय। परम पूज्य श्री विराट सागर जी महाराज की जय जय जय।
एक बुढ़िया सड़क के किनारे लगे पोल के प्रकाश में कुछ खोज रही थी। काफ़ी देर से वह अपने खोजने की क्रिया में संलग्न थी। किसी युवक ने उसे टोक कर पूछा, अम्मा, क्या खोज रहे हो? क्या ढूंढ रही हो? उसने कहा, बेटे, सुई ढूंढ रही हूँ, सुई खो गई। तो यहाँ क्यों ढूंढ रही हो? कहाँ गुमी थी? बेटा घर में। कहाँ गुमी थी? बेटा घर में। तो घर में घूमी थी तो घर में ढूंढ, यहाँ क्यों ढूंढ रही? बोले, बेटे क्या बताओ, अभी थोड़ी देर पहले एक दूसरा बेटा आया था, उसने मुझसे कहा, अम्मा सुई ढूंढ रही है तो सुई ढूंढ रहा है तो प्रकाश में ढूंढ, अंधेरे में क्या ढूंढ रही है? तो मैंने सोचा, मेरे घर में अंधेरा है, यहाँ प्रकाश है, यहाँ अपनी सुई को ढूंढ लूँ, इसलिए मैं सुई ढूंढ रही हूँ। बात आपको थोड़ी ऐसी लग रही है जैसे वो कितनी नादान और भोली है, पर वस्तुतः ये नादानी नादानी केवल उस बुढ़िया में नहीं, संसार के हर प्राणी के साथ है। आप भी ढूंढ रहे हो, कोई भी वस्तु को ढूंढना है तो वहाँ ढूंढो जहाँ वो खोई है। चीजें हों कहीं और आप उसे ढूंढे कहीं तो वो आखिर मिलेगी कैसे? आज ढ की बात है, ढूँढने की बात है। मैं आपसे पूछता हूँ, आप कुछ ढूंढ रहे हो?
क्या ढूंढना चाहते हो? लोग तो ढूंढ ही रहे हैं, सुख ढूंढ रहे हैं, है ना? क्या ढूंढ रहे हैं? सुख ढूंढ रहे हैं। सुख कहाँ मिलेगा? सुख कहाँ मिलेगा? आज के मनुष्य की दशा उस मृग की तरह है जिसकी नाभि में कस्तूरी है। कस्तूरी तो नाभि में है, मृग भागे वन माही। नाभि में कस्तूरी है और वन में भटक रहा है। खोया सुई खोया घर में है और ढूंढ चौराहे पे रहा है। जिस सुख की तुम्हें तलाश है, जो सुख को तुम ढूंढना चाहते हो, पहले अपनी अवधारणा स्पष्ट कर लो कि आखिर वो सुख है कहाँ। जब तक तुम्हारा ये विश्वास स्पष्ट नहीं होगा तब तक तुम्हें सुख की उपलब्धि नहीं होगी। जो वस्तु जहाँ है उसे वहीं ढूंढोगे तो वो मिलेगी, होगी कहीं और खोजोगे कहीं तो कभी नहीं मिलेगी। सवाल है तुम सुख ढूंढ रहे हो तो पहला सवाल सुख कहाँ है? बोलो, क्या अवधारणा है? सुख कहाँ है? तुम्हें दिखता है सुख पदार्थ में, तुम्हें दिखता है सुख पदार्थ जन भोग में, तुम्हें दिखता है सुख नाम में, तुम्हें दिखता है सुख काम में, तुम्हें दिखता है सुख चाम में। तुम ढूंढते हो नाम में, काम में, चाम में सुख ढूंढते हो। पर संत कहते थोड़ा देखो कि नाम में सुख कितना है, काम में सुख कितना है, चाम में सुख कितना है। हकीकत में सुख नाम में है, काम में है, चाम में है या धाम में है, ये ढूँढने की कोशिश करो। कहाँ है सुख? नाम में सुख है। मनुष्य की एक प्रवृत्ति है, थोड़ा सा नाम हो जाता है बड़ा आनंद आता है, है ना? और मनुष्य नाम पाने की लालसा में कई कई बार बदनाम भी हो जाता है, है ना? नाम की एक बड़ी चाह है मनुष्य के अंदर।
थोड़ा सा आपका कोई यशोगान करे, अच्छा लगता है कि नहीं लगता? हाँ महाराज, अच्छा ही नहीं लगता। लगता तो ये है कि हमेशा कोई यशोगान करे और सब जगह मेरा ही नाम हो, है ना। देखिए, किसी का नाम होना बुरा नहीं है, पर नाम की चाह में खोने से बुरा और कुछ नहीं है। जो अच्छा काम करता है जग में नाम होता है, जो केवल नाम के लिए रोता है उसका काम तमाम होता है। हम नाम की चाह में दौड़ते हैं और आज तक संसार में हर व्यक्ति को जैसा उसने चाहा है वैसा नाम तो मिला नहीं, लेकिन ये मनुष्य के मन की एक बड़ी महत्वाकांक्षा है जो उसे कहीं का नहीं छोड़ती, उसे कहीं का नहीं छोड़ती। जब मैं पढ़ता था तो एक कहानी थी, अखबार में नाम। मनुष्य की कुंठित महत्वाकांक्षा पर केंद्रित ये कहानी है और ये कहानी की अमिट छाप मेरे मन पर पड़ी है। आज अपनी बात की शुरुआत मैं इसी कहानी से करना चाहता हूँ। स्कूल में एक बच्चा ड्रिल के पीरियड में बेहोश हो गया। अचानक बेहोश होने से पूरे स्कूल में सनसनी फैल गई और उस बच्चे का नाम पूरे स्कूल में फैल गया। उसी स्कूल में गुरुदास नाम का एक बच्चा पढ़ता था। उसके मन में आया कि एक रोज मेरा नाम भी पूरे स्कूल में फैले, लेकिन शरीर से इतना कमज़ोर था कि खेलकूद में भाग नहीं ले सकता था, और दिमाग से इतना तेज था कि गणित में कभी आंसर नहीं आता और इतिहास में कभी ईस्वी याद नहीं रहता। पूरी तरह से वो भुलक्कड़ दास था। उसके अंदर किसी प्रकार की काबिलियत प्रकट नहीं हो पाई, लेकिन मन में एक चाह जग गई, मेरा नाम हो। ये एक कुंठा उसके मन में भर गई। पढ़ लिख कर आगे वह एक दफ्तर में चपरासी बना।
और तब तक उसकी इच्छा स्कूल से बढ़कर अखबार में आने तक की हो गई कि मेरा नाम अखबार में छपे, मेरा नाम अखबार में छपे। अब क्या है, अखबार, अब अखबार में हर किसी का नाम तो छपता नहीं, रोज अखबार देखता और तरकीब सोचता किसी तरह से मेरा नाम अखबार में छपे, मेरा नाम अखबार में छपे, मेरा नाम अखबार में छपे। कभी-कभी उसने सोचा कि मैं अपराध क्यों ना कर लूं, कोई अपराध कर लूं, और अगर मैं अपराध करूंगा तो कम से कम उसी बहाने मेरा नाम छप जाएगा। लेकिन अपराध करने के लिए भी कलेजा चाहिए, था डरपोक, अपराध करने का भी साहस नहीं जुटा सका। लेकिन उसका मन 24 घंटे केवल एक ही बात को लेकर बेचैन, कैसे भी हो मेरा नाम हो, कैसे भी हो मेरा नाम हो। एक दिन इसी उधेड़ बुन में वो चला जा रहा था। अचानक सामने से आती हुई कार की टक्कर से वो गिर पड़ा। कार का अगला पहिया उसके पांव पर चढ़ गया, पैर फ्रैक्चर हो गया पूरी तरह। कार एक वकील साहब की थी, वे बड़े सुहृदय व्यक्ति थे। दुर्घटना घटते ही वे कार से उतरे, उसे अपनी ही कार पर सवार करके अस्पताल में ले गए, उसकी चिकित्सा कराई। अगले दिन उसे देखने के लिए पहुंचे। अपने दफ्तर जाने के पहले, कोर्ट जाने के पहले वकील साहब उसे देखते हुए निकले और जब वकील साहब उससे मिलने के लिए अस्पताल में पहुंचे, वकील साहब के हाथ में अखबार था। गुरुदास अखबार को बड़ी ललचाई दृष्टि से देख रहा था। गुरुदास अखबार को बड़ी ललचाई दृष्टि से देख रहा था। जब हाल चाल पूछकर वकील साहब जाने लगे तो गुरुदास ने पूछा, आपके पास क्या है? बोले, अखबार है। आज ही का है? बोले, हाँ आज ही का है। तब तो कल की घटना का उसमें जिक्र होगा। नहीं, मैंने उसे उचित नहीं समझा। उसने कहा, कल फिर तब तो कल की घटना का जिक्र होगा, मेरा उसमें नाम होगा। बोला, नहीं, मैंने उसका उच-, मैंने उसे उचित नहीं समझा। गुरुदास एकदम हताश हो गया।
वकील साहब उसके मनोभावों को ताड़ गए। उन्होंने कहा, कोई चिंता नहीं, अगर ऐसी बात है तो कल अखबार में आपका नाम आ जाएगा। अगले दिन वकील साहब फिर अस्पताल पहुँचे। उसके हाथ में अखबार थमाया, जिस पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखा था, अखबार में नाम लाने के कारण गुरुदास ने खुद को कार के नीचे धकेला। वो अखबार से ही अपना मुँह छिपाकर रह गया। बंधुओं, ये है कुंठित महत्वाकांक्षा। इस घटना की सत्यता है या नहीं मुझे नहीं पता, पर इसका जो कथ्य है वह सौ फीसदी सत्य है। मनुष्य के मन में जब कभी भी नाम की धुन लगती है तो वह किसी स्तर तक आ जाता है, मेरा नाम हो। धर्म भी करता है तो नाम के लिए करता है, दुनिया में कोई भी काम करेगा तो नाम के लिए करेगा, और इसी नाम में अपनी पहचान ढूंढता है। संत कहते ये नाम तुम नहीं हो, पहले ये सोचो, और ये नाम तेरा नहीं है इसे जानो, और इस नाम में सुख नहीं है इसे मानो। नाम में कौन सा सुख? थोड़ी देर के लिए किसी ने तुम्हारी कोई प्रशंसा कर दी, तुम्हारा नाम ले लिया, तो तुम अपने आप को बड़ा सुखी महसूस करते हो। पर बंधुओं, इस दुनिया में तुम्हें कितने लोग जानते हैं जिससे तुम नाम की बात रखते हो। ध्यान रखना, किसी व्यक्ति को जब नाम की चाह होती है और अपेक्षित रूप से उसे नाम नहीं मिलता तो उससे बड़ी व्याकुलता होती है। कहीं पर आप जाओ, जैसे दूर मत जाओ, धर्म सभा में ही जाओ, और आप ये अपेक्षा लेकर के जाओ कि इस सभा में मेरा नाम पुकारा जाए, है ना, इस अपेक्षा के साथ आप गए हो और ये सोचो कि मेरा नाम पुकारा जाए, और कहीं यदि नाम न पुकारा जाए तो क्या होगा? महाराज, जब तक नाम नहीं आता तब तक उथल पुथल मचते रहती है। सोचते चलो अब नहीं तो अब आएगा, अब नहीं तो अब आएगा, अब नहीं तो अब आएगा, आएगा। जब तक नाम नहीं आया तब तक उथल पुथल, और यदि नाम नहीं आया तो उद्वेग उत्पन्न होता है। किसको? जिसने ये अपेक्षा रखी उसको कि मेरा नाम आएगा। लेकिन जिसकी कोई अपेक्षा नहीं उसे, उसके मन में नाम की चाह ही नहीं थी।
तो फिर उसे नाम आने और ना आने से कोई फर्क नहीं है। नाम आए तो ना आए तो उसे कोई फर्क नहीं, क्योंकि वो नाम के लिए आए नहीं है। और कभी-कभी तो विडंबना तब बढ़ जाती है जब नाम भी आया पर अपने से कमतर के नाम के बाद नाम आया, पर पहले उसका नाम आ गया जिसे हम अपने से कमतर समझते हैं। सारा सुख गोल। ध्यान रखो, नाम का सुख पराश्रित है और राम का सुख, धाम का सुख स्वाश्रित है। नाम क्या है? ये तो केवल व्यवहार चलाने का एक साधन है। जिस नाम की तुम बात कर रहे हो, ये नाम तुम्हारे साथ कब से जुड़ा? महाराज, जन्म लेने के बाद एक दिन परिजनों ने मेरा नाम रख दिया, तब से चला। कब तक रहेगा? इस जीवन भर रहेगा। कई लोग तो जिंदगी में जीते जी ही अपना नाम बदल लेते हैं। बदलते हैं कि नहीं बदलते हैं? हाँ हाँ, नाम बदलते हैं। देखो, नाम भी बदलने के दो रूप हैं। कुछ लोग केवल नाम बदलते हैं, कुछ लोग काम बदलते हैं। नाम केवल नाम बदलने से कुछ फर्क नहीं पड़ता, नाम के साथ काम बदलो तो फर्क पड़ता है। ध्यान रखना, नाम बदलोगे तो तुम्हारी केवल पहचान बदलेगी, और नाम के साथ यदि काम बदलोगे तो तुम्हारी एक नई पहचान बनेगी। पहचान बदलने में कोई बड़ी उपलब्धि नहीं है, उपलब्धि पहचान बनाने में है। आपने इशारा किया कि आपका नाम बदला, हमने नाम बदला नहीं, हमें नया नाम मिला है, हमारे गुरु ने दिया है। क्यों? उनने हमें हमारी एक नई पहचान बनाई है। नई पहचान क्या, नया जीवन दिया है, नया जन्म दिया है। इसलिए मुनियों की दीक्षा के बाद उनके नाम का संस्कार होता है, नया नाम होता है। लेकिन ये भी व्यवहार चलाने के साधन हैं। मैं नाम तो नहीं, जीते जी नाम रहेगा, रह गया तो मर जाने के बाद कुछ अच्छा काम करोगे तो थोड़े दिन लोग याद करेंगे, उसके बाद आज हम दुनिया में रह रहे हैं, कितने लोगों के नाम जानते हैं, दुनिया कितनी लोगों के नाम जानते हैं। नाम आपसे पूछता हूँ, आपके दादाजी का तो नाम आपको पता होगा, परदादा का, और उससे ऊपर तो बोलो नाम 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 नाम। अरे भाई, नाम में सुख ढूंढोगे तो केवल दुखी बने रहोगे। इसलिए नाम में सुख नहीं, नाम नहीं। माना कि तुम्हें नामों से जाना जाता है, पर तुम नाम नहीं, तुम रूप नहीं, अनाम अरूप ही तुम्हारा स्वरूप है, उसी में सच्चा सुख है। नाम में सुख ढूंढोगे दुखी होगे। नाम की चाह से अपने आप को बचाओ। दूसरी बात, चाम में सुख। चाम यानी इस चमड़ी में, इस रूप में, इस शरीर में, निज और पर के देह में सुख खोजना, ये पदार्थ केंद्रित सुख है। ये मनुष्य की भोगाशक्ति को बढ़ाने वाली है, जो अंततः दुखी बनाने वाली है, जो प्रारंभ में संताप उत्पन्न करती है, भोगते समय आतुरता और अंत में उकताहट दे, उसका नाम चाम है। ये ऊपर से आकर्षक दिखने वाला यह चाम भीतर से महा घिनौना है। ये जीवन की सच्चाई है, इसे जो पहचानते हैं वो चाम के पीछे परेशान नहीं होते। लेकिन जिनकी दृष्टि केवल ऊपर के चाम पर होती है, जो भीतर के धाम को नहीं पहचानते, उनकी दशा यही होती है, रात दिन इसी के पीछे पागल रहते हैं। तुलसीदास अपनी धर्म पत्नी का पक्का दीवाना बना हुआ था। पत्नी मायके गई हुई है, प्रिया की याद आ रही है, आधी रात में घर से निकल गए, धुआंधार बारिश, उफनती हुई यमुना, उफनती हुई गंगा, गंगा पार करके गए, उफनती हुई गंगा, फिर भी जाना है तो जाना है। गजब की धुन। नदी उफन रही है, आकाश से बारिश है, सघन अंधेरा है, इसी मध्य बिजली चमकी और नदी के किनारे कुछ तैरता हुआ तख्ता सा दिखाई पड़ा, उसके सहारे तैर कर नदी पार कर ली। इस किनारे आया, फिर बिजली चमकी, ध्यान गया, अरे ये तो कोई मुर्दा था, चलो आ गया। मुर्दे के सहारे पार होकर आ गए। घर पहुंचना है बिना सूचना के, आधी रात में कैसे पहुंचूं, कैसे द्वार खटखटाऊं, पर मिलना तो है, प्रिया से मिलना है। देखते हैं कि घर में दीपक जल रहा है, खिड़की खुली है, शायद मेरे आने का संप्रेषण उसे भी हो गया होगा। चलो इसी खिड़की से अंदर प्रवेश किया जाए, पर जाऊं कैसे? तभी फिर से बिजली चमकी और एक रस्सी सी लटकती हुई दिखाई पड़ी। कहते हैं उसी रस्सी के सहारे वो ऊपर चल पड़े, पहुंचे और जैसे ही अपनी धर्मपत्नी रत्नावती के समक्ष खड़े हुए, रत्नावती ने अचानक देखा, बदहवास सी देखती रह गई, अरे आप और यहां अचानक कैसे? बस तुम्हारी याद में, तुम्हारी प्यास में आए तो कैसे आए मत पूछो, मैं तुम्हारी याद आई, मैं निकल पड़ा। नदी उफन रही थी, देखा एक तख्ता सा है, उसके सहारे तैर कर आया, पार हुआ, बिजली चमकी, नजर आया वो तख्ता नहीं मुर्दा था। यहाँ आया, बहुत उधेड़ बुन में था, घर में कैसे प्रवेश करूं, दीपक जल रहा था, मेरा अनुमान था हो ना हो ये तुम ही होगी, और तभी बिजली चमकी, देखा तुम्हें भी आभास हो गया, तुमने रस्सी लटका दी, मैं उसके सहारे आई। रस्सी लटकाई? मैंने कौन सी रस्सी लटकाई? देखो कौन सी रस्सी। जब दीपक के प्रकाश में देखा तो वहां रस्सी की जगह सांप लटका हुआ था। तब रत्नावती ने उसे झकझोरा और क्या कहा, अस्थि चर्म मम दे, अस्थि चर्ममय देह मम तासंग ऐसी पीत, और की होती रघुवीर से तो काय होत भवभीत। एक संबोधन ने तुलसीदास के चित्त को फेर दिया।
अभी तक चाम से प्रीत थी, काम से प्रीत थी, अब राम से प्रीत जुड़ गई, धाम से प्रीत जुड़ गई। अब उधर नहीं, इधर। अब भागना नहीं है, अब थमना है। मां जाग गई और कहा, सच में तुमने मेरे जीवन की दिशा मोड़ दी। जीवन की वास्तविकता को मैंने आज और केवल आज पहचाना। अब मैं उधर नहीं, अब सीधे चाम की तरफ नहीं, राम की तरफ जाऊंगा, धाम की तरफ जाऊंगा। और इस एक वाक्य ने तुलसीदास को गोस्वामी तुलसीदास बना दिया। बंधुओं, समझने की बात केवल इतनी है, सुख कहाँ है इसे जानो, उसे खोजो, चाम में सुख नहीं। ये तो केवल आकुलता का अभिवर्धक है, हमारे लिए अंदर से दुखी करने वाला है। जैसे किसी को खाज की परेशानी हो और खाज खुजाए तो उसे कितनी देर तक सुख मिलेगा? हाँ, कितनी देर? जितनी देर खाज खुजा, उसके बाद खाज खुजाने के बाद जलन, पीड़ा, बस ये भी एक खाज है जिसे मनुष्य पीड़ित होकर खुजाता है, पर अंततः उसे केवल जलन और पीड़ा की अनुभूति होती है, हासिल कुछ भी नहीं होता। हासिल कुछ भी नहीं होता, जलन होगी, पीड़ा होगी। वस्तुतः चाम और काम का यही परिणाम है, जो कुछ क्षण के लिए सुख जैसा दिखता है पर अंततः दुखदाई होता है। खनमित सुखा बहुकाल दुखा पगाम सुखा अनिगाम दुखा संसार मोखस विपक्ष भूया खानी अनत्थानुकाम भूया। खणमित सुखा एक क्षण का सुख, बहुकाल दुखा लंबे समय तक का दुख, पगाम सुखा थोड़ा सा सुख, अनिगाम दुखा दुख का कोई पैमाना नहीं। संसार मोखस विपक्ष भूया, संसार की मुक्ति के जो विपक्षी हैं, खानी अनर्थानुकाम भोया, ये काम भोग सारे अनर्थों के खान हैं।
पर जो इस सच्चाई को समझते हैं वे इनमें बिल्कुल नहीं उलझते, पर जो इन्हें नहीं समझते हैं वे 24 घंटे केवल और केवल इन्हीं में रमे रहते हैं। संत कहते जीवन की सच्चाई को समझो, पहचानो और अपने जीवन की दिशा को मोड़ो। वहां वो है ही नहीं तो मिलेगा कैसे? वस्तुतः काम भोग में कभी सुख की उपलब्धि नहीं हुई। ये तो हमारी लालसा को और बढ़ाने वाले हैं। वस्तुतः अब तीसरी बात पर आ रहा हूं, काम पर। काम दो प्रकार का है, एक इच्छा काम और दूसरा मदन काम। इच्छा काम और मदन काम। इच्छा काम, मदन काम, काम डिजायर है, चाहे वो किसी प्रकार की हो, ये हमें व्याकुल बनाने वाली है। इच्छा काम, मन में इच्छाएं आती है, अनेक प्रकार की इच्छा आती है, धन पैसे की इच्छा, लोकेशना की इच्छा, संतति की इच्छा, काम भोग की इच्छा, भोग विलास की इच्छा। अपने मन से पूछो कि तुम्हारे मन में कभी कोई कामना आई, तुमने उसकी पूर्ति की, उसके बाद क्या? उसके बाद क्या? महाराज, पूर्ति के प्रयत्नों से उनकी अभिवृद्धि ही हुई है। ये आज तक का अनुभव है। है? हाँ? है? फिर काम में सुख है? ये अवधारणा कितनी सही है? बोलो। सुखी कौन है? जिसके मन में काम है वो, जो या जो निष्काम है वो। हाँ? हाँ? निष्काम में निष्काम सुखी है। तो तुम सुख किसमें ढूंढते हो, काम में या धाम में? खोजो, अपनी अवधारणा को स्पष्ट करो।
कामनाओं का अंत नहीं, वो आकाश की तरह असीम है। जैसे क्षितिज, छत पर खड़े होकर क्षितिज को निहारते हैं तो दिखता है कि कुछ दूर पर धरती और आसमान मिलकर एक हो गए। लगता है कि नहीं लगता है? पर दुनिया के किसी कोने में ऐसा है? लेकिन दिखाई तो ऐसा पड़ता है कि दो चार दस मील चल लेंगे तो हम उस क्षितिज को छू लेंगे, लेकिन हम जितना चलते हैं क्षितिज हमसे उतना ही दूर होता जाता है। जो दशा इस क्षितिज के साथ है वही दशा हमारे मन की है, हमारे मन में पलने वाली कामनाओं की है। हम उसे पूरा करने का प्रयत्न करते हैं, उसे जितना जितना पूर्ण करते हैं वे उतनी ही बढ़ती जाती है। आप लोग बोलते हैं इच्छा को जितना तृप्त करे उतनी बढ़ती तृष्णा ज्वाला, वो और बढ़ती जाती है, धधकती जाती है। इसका मुंह सुरसा की तरह एक बार खुलता है तो बस खुलता ही जाता है, बढ़ता ही जाता है, अंत नहीं है इसका। संत कहते हैं कामनाओं की पूर्ति में सुख नहीं, कामनाओं के नियंत्रण में सुख है। इसलिए सुख ढूंढना है तो काम पर नियंत्रण करो, काम की पूर्ति नहीं। अपनी इच्छाओं पर नियंत्रण रखने की कला सीखो। सीमित साधनों में भी तुम सुखी रहोगे और तुम्हारे मन में कामनाएं हावी होगी तो असीम साधनों के अधिपति होने के बाद भी तुम आकुल व्याकुल बने रहोगे। मन से पूछो, तुम्हारी दशा आखिर क्या है, कितनी कामना है? जिसके मन में जितनी कामना वो उतना अधिक दुखी, और जिसके मन की कामनाएं जितनी कम वो उतना ज्यादा सुखी। ये मंत्र है। बस सुख ढूंढना है तो कमनीय कामनाओं को कम करने की कला सीखो। अपनी इच्छाओं के अनियंत्रित प्रसार पर अंकुश लगाओ।
महाराज आखिर कैसे हो? हम तो दोनों प्रकार की कामनाओं से पीड़ित हैं। इच्छा काम भी हमारी बलवती, नित्य प्रति कैसी कैसी इच्छा होती है। और आप लोगों की कामना की बात करूं, कितने होशियार हैं आप। एक अंधा आदमी था, बड़ा दरिद्र था और निसंतान था। अंधा, दरिद्र और निसंतान। उसने भगवान की आराधना की। उसकी आराधना से भगवान प्रसन्न हो गए। अब भगवान ने प्रसन्न होकर के कहा, ठीक है, हम तुम्हारी आराधना से प्रसन्न हैं, तुम कोई एक वरदान मांग लो, तुम्हारी एक कामना की पूर्ति करेंगे। कोई एक वरदान मांग लो, मैं तुम्हारी एक कामना की पूर्ति करूँगा। बड़ा होशियार था, बोला ठीक है, आप एक देंगे, हमारी ज़्यादा कामना नहीं, हम एक ही कामना रखते हैं। बोले बोलो। बोले कुछ नहीं, बस मैं ये चाहता हूँ, मैं अपने नाती को सोने की थाली में दाल भात खा, मैं अपने नाती को सोने की थाली में खीर खाता हुआ देखूँ। क्या बोला? मैं अपने नाती को सोने की थाली में खीर खाता हुआ या दाल भात खाता हुआ देखूँ। तो क्या हुआ? क्या मांग लिया? मैं अपने नाती को संतान मान लिया, सोने की थाली में खाता हुआ धन मान मांग लिया, और देखूँ आँखें भी मांग ली। मांगने में तो सब माहिर है, लेकिन इनका अंत अपने मन को पलट कर देखो। हर मनुष्य जब अपनी जीवन यात्रा की शुरुआत करता है, प्रारंभिक दौर में जो उसके जीवन की मूलभूत आवश्यकताएँ होती है वो उसे पूरा करने का प्रयत्न करता है। उसके मन में ये इच्छा होती है ये काम हो जाए तो मैं निष्फिकर हो जाऊँ, है ना। काम हो जाता है, निष्फिकर हो पाता है। तुमने थोड़ा पीछे लौट करके देखो, अनेक बार तुम्हारे मन में ये विचार आया होगा, ये काम हो और मैं निष्फिकर हूँ, ये काम हो और मैं तसल्ली रखूँ। आया कि नहीं आया ऐसा विचार? और जिस काम के लिए आपने सोचा वो काम हो गया, काम तो हो गया पर निष्फिकर क्यों नहीं हुए? बस मनुष्य को यही समझने की जरूरत है, यही समझने की जरूरत है, उसकी पूर्ति नहीं होगी। ये मनुष्य को सारी जिंदगी दौड़ाती है।
दौड़ते रहो, दौड़ते रहो। इसका बंधन ही कुछ ऐसा बंधन है। सामान्य रूप से बंधन होते हैं तो आदमी एक जगह स्थिर हो जाता है, लेकिन हमारी कामना और तृष्णा का बंधन ऐसा है जो मनुष्य को सारी जिंदगी दौड़ने के लिए बाध्य कर देती है। कामना, धन की कामना, यश की कामना, पुत्र की कामना, भोगों की कामना, इनका अंत क्या? मैंने शुरुआत की व्यापार की कि भैया इतना हो जाए मैं तसल्ली रखूंगा, उतना हो गया, अरे अब थोड़ा और हो जाए, अब थोड़ा और हो जाए, अब थोड़ा और हो जाए, यही है ना। कामनाओं का अंत नहीं है, इसलिए कामनाओं की पूर्ति में कभी भी सुख नहीं होगा। एक पल के लिए सुख, लेकिन एक इच्छा की पूर्ति के साथ अनेक इच्छाएं जन्म लेती है, वो तो दौड़ाएगी ही दौड़ाएगी। इसलिए काम से निष्काम होने की कला समझते हो, चाहते हो तो अपने अंदर के धाम को पहचानो, जहां न कोई काम है न कोई चाम है, जहां केवल आत्म राम है। उसे पहचानो जो पूर्ण तृप्ति और संतुष्टि का आधार है, जिसे अपनाकर हम हर पल आनंदित रह सकते हैं। देखिए, मनुष्य के सुख की पड़ताल करें हम। लोग भोग विलासता में, बाह्य संसाधनों में सुख मानते हैं और कुछ पल उनको सुख जैसा अनुभव में भी आता है। लोगों की अवधारणा है कि सुख हमें चीज़ों से मिलता है। मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, आपको जोरदार भूख लगी हुई है और आप आए, सामने वाले ने आपको रसगुल्ला दिया, सुख मिलेगा कि नहीं? हाँ, मिलेगा ना। सुख किससे मिला? रसगुल्ला खाने से, है ना। पहला रसगुल्ला खाया, आपको सुख मिला। दूसरा रसगुल्ला खाए तो सुख मिलेगा। फिर तीसरा दिया, फिर चौथा भी दिया, पांचवा दिया। अब क्या हो रहा है? क्या हो गया? बीस तक दे दिए।
क्या हुआ? रसगुल्ले ने सुख दिया तो जितना रसगुल्ला उतना सुख होना चाहिए। बोलो, क्या बोलता है अनुभव? हाँ, क्या बोलता है बोलो? पहले की अपेक्षा दूसरे की अभिरुचि कम, दूसरे की अपेक्षा तीसरे में, चौथे में उत्तरोत्तर कम होती है ना। जब तक मनुष्य को भूख रहती है तो रूखी रोटी भी रुचकर लगती है, और पेट भर जाने पर रसगुल्ला भी अरुचिकर लगता है। ये अनुभव है। सवाल इस बात का है, तुम्हें रसगुल्ला खाने से सुख मिला, आपने कहा ना, बोलो, रसगुल्ला खाने से सुख मिला तो फिर रसगुल्ला खाते जाओ, सुख बढ़ना चाहिए। क्या है हकीकत? रसगुल्ला खाने से सुख नहीं मिला, भूख रहने से सुख मिला। जितनी प्रबल भूख थी उतना प्रबल सुख। जैसे जैसे भूख कम होते गई, रसगुल्ला का सुख भी घटता गया, और भूख मिट जाने के बाद रसगुल्ला खाने से उल्टी भी हो सकती है, होती है, वो दुख का कारण बन गया। तो फिर क्या हुआ? रसगुल्ले से सुख मिला, ये अवधारणा कितनी सही। और फिर रसगुल्ले से सुख चाहिए तो पहले उतनी भूख पैदा करो। अब भूख सुख है कि दुख? तो तुम्हें संसार में चीजों से सुख पाना है तो पहले तुम्हारे मन में इच्छाओं का दुख होना चाहिए। पहले दुख बुलाओ फिर सुख, पहले बीमारी लाओ फिर इलाज। तो बोलो, सुखी कौन है? जिसके पास दस प्रकार की दवाइयाँ हैं, जो बीमार है वो, या जो बिल्कुल स्वस्थ है और एक भी दवाई नहीं है वो?
एकदम स्वस्थ है।
हाँ,
जो एकदम स्वस्थ है
तो तुम सुख दवाई में खोजते हो या स्वास्थ्य में? अभी तो नहीं दिखता, अभी तो नहीं दिखता। सब बीमार हैं और बीमारी में ही आनंद खोज रहे हैं। दवाइयां मिल गई, अपने आप को भाग्यशाली मान रहे हैं, देखो मेरे पास सारी फैसिलिटीज है। वस्तुतः तुम अभागे हो, क्योंकि तुम दवाइयों पर निर्भर हो। तुम सुखी नहीं, दुखी हो। एक बात बताओ, कौन आदमी सुखी है? जिसे जोर से भूख लगी है और मनवांछित भोजन मिल रहा वो, या जिसके पास कोई भोजन का ऑफर भी कर रहा है पर भोजन की इच्छा नहीं, जिसने जिसके उपवास है वो, हाँ? जिसका उपवास है वो। एक व्यक्ति है जिसको मनवांछित भोजन मिल रहा है, एक व्यक्ति है जो भोजन की प्यास में तड़फ रहा है, और एक व्यक्ति है जो उपवास किए है। तीनों में क्या है? जो भोजन की प्यास में तड़फ रहा है वो तो दुखी है ही, जो भोजन कर रहा है वो अपने दुख का आंशिक प्रतिकार कर रहा है, लेकिन जो उपवास में है उसके पास न दुख है न सुख है, वो आनंद में है। तो सुख खोजना है तो बाहर नहीं, भीतर खोजो। जहां है वहां ढूंढो। तो नाम में सुख नहीं, चाम में सुख नहीं, काम में सुख नहीं, सुख कहाँ है? धाम में सुख है। वो धाम कहाँ है? हमारे भीतर है। उसे पहचानो, आत्मा को जानो, आत्मा को पहचानो, वही हमारा वास्तविक धाम है। उसी में हमारा कल्याण है, उसी में हमारा उद्धार है। उस धाम को पहचानो। अगर एक बार हमने उस धाम को पहचान लिया तो जीवन की दिशा दशा सब बदल जाएगी। हम है कहीं और खोज कहीं रहे हैं। मनुष्य की विडंबना यही है। आचार्य कुंद कुंद कहते हैं, तूने पर में खूब खोजा, निज को खोजने की कोशिश कर। भजनकार भजन गाते हैं, अपने घर को देख बावरे, क्यों पर का दीवाना रे, क्यों मैं पर में सुख खोज रहा है, क्यों पर अपने घर को देख बावरे, सुख का भरा खजाना रे, क्यों पर में सुख खोज रहा है, क्यों पर का दीवाना रे। अपने घर को खोजो, अपने धाम में देखो। मैंने सुना है एक भिखारी एक जगह भीख मांगता था, पूरी जिंदगी भीख मांग मांग कर उसने बिता दी, वो मर गया। पूरी जिंदगी भीख मांग मांग कर बिता दी, वो आदमी मरा। और मरने के बाद लोगों ने उसका दाह संस्कार किया। फिर बाद में सोचा जिस जगह बैठकर वो भीख मांगता था वो जगह थोड़ी गंदी सी हो गई थी, थोड़ा खोद खाद के साफ कर दे। लोगों ने उसे खोदा तो पता लगा एक फीट नीचे ही वहाँ खजाना गड़ा था।
एक फीट नीचे ही खजाना गड़ा था। काश उस भिखारी को इसका पता लगता कि मैं जहाँ बैठकर भीख मांग रहा हूँ वही खजाने का भंडार है, तो उसके जीवन भर का दारिद्र्य समाप्त हो गया होता। पर उसे पता नहीं, तुम भी भिखारी बने हो, खजाना तुम्हारे भीतर है, इसका तुम्हें पता भर होना चाहिए। खजाना तुम्हारे भीतर है, इसका पता होना चाहिए, उसका पता करो और खजाने का लाभ लो, खजाने का आनंद लो, तो जीवन का रस होगा, तो जीवन की उपलब्धि होगी, तो जीवन की सार्थकता होगी, तो जीवन की सफलता होगी। वो धाम पहचानो, अपने भीतर के तत्व को जानो। सुख ढूंढना है तो वहाँ ढूंढो, पर में सुख नहीं, निज में सुख है। उसकी तरफ दृष्टि हो जाए, अध्यात्मनिष्ठ चिंतन बदल जा, बन जाए, सोच बदल जाए, तो फिर कुछ कहने की जरूरत नहीं होगी, कुछ करने की जरूरत नहीं होगी। जहाँ अभी जहाँ अतृप्ति है वहाँ संतुष्टि होगी, अभी जहाँ आकुलता है वहाँ निराकुलता होगी, अभी जहाँ अवसाद है वहाँ आनंद होगा, अभी जहाँ दुख है वहाँ सुख होगा, जहाँ अशांति है वहाँ शांति होगी। ढूंढिए अपने धाम को पहचानो, अपने स्वरूप को जानो। मैं कौन हूं, मेरा क्या है, ये मन में सवाल आना चाहिए। उसे जब जान लोगे, जीवन की दिशा और दशा बदलेगी और वह सब कुछ हासिल होगा जिसकी कभी कल्पना भी नहीं की जा सकती। अक्षय सुख के धाम हो तुम। जब उसे पहचानोगे तो एक अलग अनुभूति होगी। तो नाम में सुख नहीं, चाम में सुख नहीं, काम में सुख बोलो नहीं, कहाँ है? धाम में। उसका पता ही नहीं, उस धाम को जानो। अभी तक तुम नाम, काम और चाम के दीवाने रहे हो, तुमने धाम को जाना ही नहीं, पहचाना ही नहीं। उससे पहचानो। आचार्य कुंद कुंद कहते हैं, शुद्ध परिचिदान भूदा सव्वस भी काम भोग बंध कहा, ए अत्तसुलंभो नौरी न सुल हो बिहत्तस।
तुम्हारे द्वारा काम, भोग और बंध की कथाएँ सुनने में आई, परिचय में आई, अनुभव में आई। अनादि से आज तक क्या है? काम भोग बंध में ही तो लगे हैं, इसी दंड फंद में ही तो उलझे हैं। यही परिचय, यही अनुभव, यही श्रवण केवल अपने धाम को भुलाया है। संत कहते हैं, सुनना चाहते हो तो उसे सुनो जो आज तक सुना नहीं गया, और जिसे सुन लेने के बाद फिर कुछ और सुनना बाकी न रहे। परिचय पाना चाहते हो तो उसका पाओ जो अब तक अपरिचित रहा है, और जिसके परिचय के बाद फिर और कोई परिचय बाकी न रहे। अनुभव करना चाहते हो तो उसका करो जो आज तक अननुभूत रहा है, और जिसके अनुभव के बाद फिर कोई और अनुभव बाकी न रहे। उस परम धाम को पहचानो जो अपने आप में परिपूर्ण है, तृप्त है, कृत्य कृत्य है। उस धाम को पहचानो तो जीवन का कोई आनंद होगा। ध्यान रखना, नाम, चाम और काम ये तो हमारे लिए दुख के कारण है। धाम में ही सुख है, इसलिए आप नाम, काम, चाम की चाह से मुक्त होकर धाम में विश्राम खोजो, यहाँ आकर विराम लो। ये कोशिश हमारी होनी चाहिए तो हमारे जीवन की एक बड़ी उपलब्धि होगी। ऐसी उपलब्धि हो, ढूंढिए, सुख ढूंढना है अपने भीतर आइए, वो धाम को पहचानिए, जहाँ है उसे देखिए। एक्चुअल में सुख का धाम कहाँ है? गुरुदेव के मुख से एक घटना सुनी थी, बहुत पुरानी, आज याद आ गई। कहते हैं कि अरब देश का एक व्यापारी जब भारत आया, पहली बार भारत आया था, तो होटल में रुका, नल की टोटियां खोली, टोटियां खोलते ही पानी आ गया। तो उसने बोला, भैया ये पानी कहाँ से आ रही है? बोली टोटियां हैं, पानी मिल जाएगी, जितना चाहिए पानी मिल जाएगी। उसने दिमाग लगाया, बोला बहुत बढ़िया टेक्नोलॉजी है भारत में, यहाँ टोटियों से तो चाहे जब पानी आ जाता है। उसने अच्छे से देखा, जब जब टोटी खोली उसको पर्याप्त पानी मिला। बोले अच्छा, ये बहुत बढ़िया टेक्नोलॉजी हमें भारत से मिल गई। यहाँ से उसने ढेर सारी टोटियाँ खरीद ली।
और टोटिया ले जा कर के फिट कर लिया। अब सोचा इससे पानी आएगा, लोगों को बता भी दिया, लेकिन पानी कहाँ से आए? टोटी तो खोले पर पानी निकले नहीं। बड़ा हैरान परेशान, ये कैसी चीटिंग? बोला ये तो मेरे साथ बड़ी चीटिंग हो गई। आकर के उसने बताया कि भैया ये क्या किया तुमने? तुमने कहा था मैं टोटिया लेकर के गया, यहाँ एक बूंद पानी नहीं। बोला भैया टोटिया तो ले गए पर टंकी कहाँ है? टंकी कौन सी टंकी? मैंने देखा नहीं, मैंने तो केवल टोटी देखा और सोचा इससे पानी आ रहा है। बोला ध्यान रखो, यही तुम्हारी चूक है, पानी टोटी में नहीं टंकी में है। टंकी में पानी हो तभी टोटी से पानी निकलेगा, पर तुम्हारी विडंबना यह है कि टंकी का पता नहीं और टोटियों में उलझे हो, इसीलिए टोटे में हो, इसीलिए टोटे में हो। टोटियों में मत उलझो, टंकी को पता करो, वो टंकी है धाम। नाम काम चाम तो सब टोटी है, ये ऊपर की चीजें हैं, इनमें कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है। तो हम धाम को पहचाने। आज हम बावन गजा में विराजमान हैं। बावन गजा उस धाम के धनी भगवान ऋषभदेव का क्षेत्र है। इंद्रजीत और कुंभकर्ण ने जहाँ से अपने धाम को प्राप्त किया, हमें प्रेरणा मिल रही है कि हम भी उस धाम को अपना लक्ष्य बनाएं, शिवधाम जाने की दृष्टि रखें। आने वाले अष्टानिक पर्व में सिद्ध चक्र महामंडल विधान का जो आराधन यहाँ होने जा रहा है, वह भी उसी शिवधाम के लिए है। मुझे बड़ी प्रसन्नता है कि सिद्ध चक्र विधान के लिए समिति ने यहाँ अनाउंसमेंट किया नहीं और मंडल वालों के नाम आ गए। बावन मंडल का हमने कहा, उनसठ नाम आ गए। कल समिति के लोग बोल रहे थे महाराज कम से कम चौंसठ तो कर दिया जाए। यहाँ के लोग पूरी व्यवस्थाएँ बनाने में लगे हैं। बहुत सारे लोग हैं जो इंडिविजुअल विधान में आना चाहते हैं, पर मैंने इनको कहा है कि पहले व्यवस्थाएँ सुनिश्चित कर लो, रविवार तक सबको सूचना दी जाएगी। मेरे ख्याल से कोई को वंचित रहने का मौका नहीं मिलेगा। जो भी अपना मन बनाए, मन बना कर रखे, यहाँ की समिति अपनी व्यवस्था के अनुरूप आपको सूचना देगी। लेकिन ऐसे महान अनुष्ठान में तन मन धन सब न्योछावर करना चाहिए। जो जहाँ है वहाँ से बैठकर अपना योगदान दे सकता है और अपनी सहभागिता ले सकता है। वास्तव में ये विधान अपने आप में एक अनुपम अनुष्ठान होगा जो हमें हमारे शिवधाम का रास्ता दिखाएगा, हमारे जीवन का पथ प्रशस्त करेगा। हम अपने जीवन को उसी तरह आगे बढ़ाने में समर्थ हो सकेंगे। जिन लोगों ने मंडल में अपनी सहभागिता दिखाई है, नाम दर्ज कराया है, वे अपनी सारी व्यवस्थाएँ समय पर कर ले ताकि आपको उसका पूर्ण लाभ मिल सके और आप अपने जीवन के उत्कर्ष के भागीदार बन सके। इस भाव के साथ अब प्रतिदिन ठंड भी अब थोड़ी कम हो गई तो हमारा ठीक समय पर प्रवचन प्रारंभ होगा। मतलब आठ बीस पच्चीस से जो कार्यक्रम की शुरुआत होती है, आठ तीस पे हमारे प्रवचन की शुरुआत पक्के तौर पर हो जाएगी। तो जो दर्शक इस कार्यक्रम को देख रहे हैं, अभी कभी पौने नौ बज जाता था, कभी कभी नौ भी बज जाता था, अब उसमें अनियमितता नहीं होगी। मौसम आदि के अनुकूल यहाँ व्यवस्थाएँ बदलनी पड़ती है, क्षेत्र है। लेकिन अब सीधा लाभ, सीधा प्रसारण, प्रतिदिन का ताज़ा लाभ आप सबको मिलेगा। ये सूचना आप सब तक पहुँचा दे ताकि किसी भी प्रकार की कमी किसी को न मिले और मंगल भावना के साथ हम विराम लेंगे। मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय होए। इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो। मन का कहीं क्लेश का लेश रहे ना दुख कहीं भी हो। राग देश और मोह मिट जाए, रोग शोक नहीं हो। मन में चिंता भय न सतावे, रोग शोक नहीं हो। नहीं बैर अभिमान हो मन में, क्षोभ कभी नहीं हो। मैत्री प्रेम का भाव रहे, नित मन मंगल में हो। मंगल मंगल होए जगत में, सब मंगलमय हो। इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो। मन का सब संताप मिटे, अरु अंतर उज्जवल हो।
मन का सब संताप मिटे अरु अंतर उज्जवल होए।
राग देश और मोह मिट जाए, आत्म निर्मल हो।
राग द्वेष और मोह मिट जाए, आत्म निर्मल होए।
प्रभु का मंगल गान करे, सब पापों का क्षय हो।
प्रभु का मंगल गान करे, सब पापों का क्षय होए।
इस जग के हर प्राणी का हर दिन मंगलमय हो।
इस जग के हर प्राणी का हर दिन मंगलमय होए।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय होए।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय होए।
गुरु हो मंगल, प्रभु हो मंगल, धर्म सुमंगल हो।
गुरु हो मंगल प्रभु हो मंगल धर्म सुमंगल होए।
मात पिता का जीवन मंगल, परिजन मंगल हो।
मात पिता का जीवन मंगल परिजन मंगल होए।
जन का मंगल, गण का मंगल, मन का मंगल हो।
जन का मंगल गण का मंगल मन का मंगल होए।
राजा प्रजा सभी का मंगल, धरा धर्म में हो।
राजा प्रजा सभी का मंगल धरा धर्ममय होए।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय हो।
मंगल मंगल होए जगत में सब मंगलमय होए।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय हो।
इस धरती के हर प्राणी का मन मंगलमय होए।
मंगलमय हो प्रात हमारा, रात सुमंगल हो।
मंगलमय हो प्रात हमारा रात सुमंगल होए।
जीवन के हर पल हर क्षण की बात सुमंगल हो।
जीवन के हर पल हर क्षण की बात सुमंगल होए।
घर घर में मंगल छा जावे, जन जन मंगल हो।
घर घर में मंगल छा जाए जन जन मंगल होए।
इस धरती का कण कण पावन ओ मंगल में हो।
इस धरती का कण कण पावन ओ मंगलमय होए।
सब जग में मंगल बढ़े, टले अमंगल भाव है प्रमाण की भावना।
भाव हे प्रमाण की भावना सब में हो सद्भाव।
सब में हो सद्भाव। जब लो परम पूज्य आचार्य गुरुवर श्री विद्यासागर जी महाराज।